Hey everyone, welcome to my Sunday special cooking blog. तो शायद ही कोई ऐसा होगा जिसे चाट नहीं पसंद होगा। आज मैं papdi chaat बना रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा और इसकी एक मैं बहुत ही अच्छी चाट बताऊँगी जिससे कि आप आठ दस तरह के चाट बना सकते हैं। मतलब आज मैं जो छोले बनाऊँगी उससे आप दस तरह के चाट ज़रूर बना सकेंगे। तो बहुत ही इजी तरीका है। ऐसे चाट बनाने के लिए कई सारी चीज़ें तैयार करनी होती है, लेकिन सारी चीज़ों को तैयार करने के लिए मैं बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि बहुत ही अच्छे से सभी चीज़ें रेडी हो जाएंगी। तो सबसे पहले मैंने लिया यहाँ पर मटर, जिसे मटरा भी बोलते हैं, रगड़ा भी बोलते हैं। आप लोग इसे क्या बोलते हैं मुझे कमेंट कीजिएगा। तो इसे मैंने आठ से दस घंटे के लिए अच्छे से भिगो लिया है और आज मैं जो चाट बनाऊंगी इसे से बनाऊंगी, बहुत ही अच्छी बनेगी और इसकी जो ग्रेवी बनेगी वो एकदम मल्टीपर्पज़ होगी जिसे आप आठ दस तरह के चाट बना सकेंगे। तो इसे मैंने कुकर में डाल दिया, साथ ही मैंने डाल दिया आलू, प्याज और टमाटर। थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इतना पानी डाल देंगे कि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें डूब जाए। तो बहुत ही अच्छी चाट बनेगी और इसे इस तरह से आप बनाएंगे ना तो इतनी जल्दी भी बन जाएगी। आ, इसमें अब क्या करेंगे, ढक्कन लगा देंगे और पाँच विसल तैयार ले लेंगे जिससे कि चाट <laughs> मतलब मटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब चाट में डालने के लिए एक मल्टीपर्पज़ मसाला बनाएंगे जिससे कि चाट का टेस्ट एकदम डबल हो जाएगा। तो मैंने इधर एक पैन चढ़ा दिया, उसमें डाली मैंने पाँच से छः तीखी वाली सूखी लाल मिर्च, हल्का से इसे रोस्ट कर लेंगे पहले, फिर डाल देंगे इसमें जीरा। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से रोस्ट करें लो फ्लेम पर, देखें ध्यान से जले ना। उसके बाद डाल देंगे इसमें काली मिर्च, साथ ही डालेंगे इसमें अजवाइन जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट लगेगा और ये डाइजेशन के लिए भी अच्छा है। ठंडा कर लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा, मतलब मिक्सी के जार में डाल दिया है मैंने काला नमक और थोड़ा सा आमचूर का पाउडर और इसे अच्छे से फाइन पाउडर बना लेंगे। देखिए आप इस मसाले को दही भल्ले के ऊपर डाल सकते हैं, किसी भी तरह के चाट के ऊपर डाल सकते हैं, रायते के ऊपर डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मसाला तो यहाँ पर बन गया। अब चलते हैं चटनियाँ बनाने की तरफ। तो बहुत ही इजी तरीका मैं शेयर कर रही हूँ यहाँ पर इमली की चटनी बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए गर्म पानी में इमली को भिगो दिया था और इसमें बीज नहीं है बिल्कुल भी, अब ध्यान रखें बीज ना हो। इसे डाल देंगे मिक्सर के जार में, साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है और इसे अच्छे से फाइन पेस्ट बना लें। इस तरह से आप बनाएंगे ना इमली की चटनी तो टाइम भी बहुत कम लगेगा और वेस्टेज भी बहुत ही कम होगा और बहुत ही जल्दी से बन जाएगी, आपको ज़्यादा मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए यहाँ पर जो पेस्ट बना उसे हम छान लेंगे ताकि इसमें जो भी मोटे सन वगैरह हों वो निकल जाएं। साथ ही थोड़ा सा पानी डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें। देखिए यहाँ पर बहुत कम वेस्टेज निकलता है, मतलब जो सन वगैरह होते हैं बहुत ही कम निकलता है और बहुत ही इजी तरीका भी है। जो मटर थे उसमें पाँच विसल आ गए थे तो मैंने उधर साइड में रख दिया है ताकि वो खुद ब खुद से उसका <laughs> मतलब सीटी निकल जाए। अब क्या करेंगे, इसमें गुड़ डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी गुड़ डाला है। कोई मेजरमेंट नहीं है, मुझे कम लगेगा बाद में तो मैं इसमें और ऐड कर दूँगी। और जब तक जो चटनी उबल रही है, मैं इधर hari chutney की तैयारी कर ले रही हूँ। इसके लिए मैंने धनिया पुदीना काटा है। बहुत ही इजी चटनी है, बहुत ही फटाफट से सारी चीज़ें हो जाती है। देखिए चटनी यहाँ पर अच्छे से उबल गई है और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडी होगी तो ये और ज़्यादा गाढ़ी भी हो जाएगी। अब इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। अभी जो मसाला बनाया था ना चाट वाला, वो डाल देंगे एक चम्मच, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो यहाँ पर सौंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो चटनी है खट्टी मीठी इमली वाली बन करके तैयार हो गई है और इसे आप बहुत दिनों तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। hari chutney बनाते हैं, इसके लिए मैंने धनिया पुदीना डाला, दोनों इक्वल लिया है। हरी मिर्च और अदरक डाली है, साथ ही थोड़ा सा हींग डालेंगे और नॉर्मल वाली नमक डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा भुजिया सेव डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब खट्टा करने के लिए आप नींबू डाल सकते हैं, चाहे तो आप दही भी डाल सकते हैं, जो मन हो आप डाल दें। फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से फाइन पीस लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आता है भुजिया डालने से, बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। देखिए यहाँ पर जो hari chutney है बिल्कुल फाइन हो गई है। देखिए कलर कितना ज़्यादा अच्छा आया है। तो यहाँ पर इमली वाली चटनी और hari chutney और मसाले तैयार हो गए हैं। अब चलते हैं मटर की तरफ। देखिए ये भी एकदम बहुत ही अच्छे से हो गई है। तो यहाँ पर जो ढक्कन है मतलब खुद ब खुद खुल गया, मतलब सारा विसल निकल गया था। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। और देखिए मटर को पहले चेक कर लेते हैं कि ये सॉफ्ट मतलब गली की नहीं। देखिए यहाँ पर इस तरह से खड़े रहेंगे लेकिन ये सॉफ्ट हो जाते हैं। इसी तरह से हमें मटर चाहिए यहाँ पर। अब क्या करेंगे ना कि जो आलू है ना उसे अच्छे से इस तरह से दबाते हुए मैश कर देंगे, जिससे कि जो मटर का जो चाट है या फिर जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छी हो जाएगी, गाढ़ी गाढ़ी सी। तो इस तरह से आप यहाँ पर इसे मिक्स कर दे थोड़ा। और ये वाला जो चाट है ना बहुत ही इजी तरीके से मैं बता रही हूँ, बहुत ही फटाफट से बन जाता है। अब इसके लिए तड़का तैयार करते हैं जो कि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ाएगा। तो मैंने इधर एक कढ़ाई चढ़ा दी है, साथ ही में इधर मैं अदरक और मिर्च कूट रही हूँ जो कि मतलब तड़के में डालूँगी, मतलब चाट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मतलब <laughs> मैंने सरसों का तेल डाला है, तेल गर्म हो जाए तो, तो इसमें थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग डाला है। और दोनों चीज़ें हो जाए तो इसमें डाल देंगे अदरक मिर्च का पेस्ट जो अभी मैंने बनाया था। और इसे लो फ्लेम पर थोड़ा सा भून लें। जब अदरक मिर्च भून जाए तो इसमें डालेंगे अब थोड़े बहुत सूखे मसाले। तो मैंने यहाँ पर हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर।
और इसे भूनना भी हमें तो लो फ्लेम पे भूनना, थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें ताकि जो मसाले जले ना और अच्छे से भुन भी जाएं। देखिए यहाँ पर जो मसाले हैं यहाँ पर भुन गए हैं, सॉरी। अब इसमें ऐड कर देंगे मटर। और देखिए इधर ये चाट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इस एक मतलब मटर की ग्रेवी से आप नहीं जाने कितने सारे चाट बना सकते हैं। वैसे आज तो मैं papdi chaat बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे टिक्की के ऊपर डालें या फिर पानी पूरी के ऊपर, या फिर आप इसमें डा <laughs> इसके ऊपर डालें आप समोसे, या फिर आप वेज कटलेट, हमारे तो वेज कटलेट के ऊपर भी डाला जाता है। आप थोड़े टमाटर को खट्टी मीठी थोड़ा सा मतलब पका लें, उसके ऊपर डालें तो खट्टी मीठी टमाटर की चाट बन जाएगी। और कुछ भी मन ना हो तो आप इसे पराठे के साथ खा सकते हैं, राइस के साथ खा सकते हैं। देखिए बारिश हो रहा है, बारिश में चाट का मज़ा खाने का तो दुगना ही हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ठंडे ठंडे मौसम में गर्म गर्म चाट खाना। चा मतलब यहाँ छोले अच्छे से उबल गए थे तो इसमें डाल देंगे हरा धनिया और थोड़ी सी गरम मसाले। देखिए यहाँ पर ये जो छोले हैं बन करके तैयार हो गए हैं। हमारे तरफ से छोला ही बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं मुझे कमेंट कीजिएगा। ये इस आप कुछ मन नहीं है तो आप इसके ऊपर सिंपली दही डालें, सेव डालें और ये तैयार हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर बहुत ही इजी तरीके से आपको papdi बनाना बता रही हूँ, बहुत ही फटाफट से बन जाएगी। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है, थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा सा हाथों से क्रश करके अजवाइन डाल देंगे और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच के करीब घी डाला है। आपको मन हो तो घी डालें, तेल डालें, अगर आपको दोनों में से मन ना हो तो आप ऐसे ही बना दें, ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। मैं बहुत बार ऐसे ही बनाती हूँ, मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती है, उसमें कुछ भी डालती नहीं है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक सॉफ्ट सा आटा गूँथ लेंगे, मतलब रोटी की तरह। आपको बहुत ज़्यादा मतलब गीला नहीं गूँथना है, मतलब नॉर्मल आप गूँथें, ठीक है। देखिए यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। अच्छा सा सॉफ्ट आटा मैंने इसका लगा लिया है और सारा आटा मैंने यहाँ पर प्लेटफॉर्म पे ही रख दिया है। और इसकी बहुत बड़ी सी रोटी बेल लेंगे, मतलब जितना बड़ा ये बेलेगा उतना बड़ा मैंने यहाँ बेल लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है, बहुत सारे papdi एक साथ बन जाएंगे, से, सेप की इसकी टेंशन ना लें आप। और इसे पतला रोटी के जितना आप बेल लें। उसके बाद एक कांटा का चम्मच लें और आप इस तरह से फोक से इसे फोक कर दें, जिससे कि जब हम papdi तलेंगे ना तो ये फूलेंगे नहीं। अब इस तरह के छोटे ग्लास लें या फिर कोई भी छोटा ग्लास, कटोरी, ढक्कन कुछ भी लें। मेरे पास ये छोटा वाला ग्लास था तो मैंने ये ले लिया है। और इससे आप <laughs> इसे राउंड राउंड करके कट कर ले, बहुत ही इजी तरीके से बहुत सारी papdi बन जाती है। आपको अलग से प्रिक करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक एक करके बेलने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही इजी तरीका है। फिर जो एक्स्ट्रा वाला है आप इस तरह से उसे हटा लें। देखिए यहाँ पर कितनी सारी papdi बन गई है। और आप जो एक्स्ट्रा है ना उसे आप इस तरह ऐसे ही फ्राई कर दें या फिर उसे आप वापस से बेल करके भी फ्राई कर सकते हैं।
फ्राई कर लेते हैं। फ्राई कैसे करना आपको, मीडियम ऑयल गरम करना है आपको, बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, नहीं तो papdi अचानक से जल जाएगी और थोड़ी बहुत सॉफ्ट भी रह सकती है। तो तेल को थोड़ा गर्म कर ले, बहुत ज़्यादा नहीं, और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसे फ्राई करें। और इसे लगातार आप इस तरह से अलटते पलटते रहे ताकि जो papdi में अच्छा कलर आए, एक साइड से बहुत ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए और ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनती है और बहुत ही अच्छे से बनती है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी। आप देखेंगे अभी मैं बहुत सा, मैंने अभी सारा ही नहीं बनाया है, आधा ही बनाया है और बहुत जल्दी से बन जाती है। आप इसका आवाज़ सुनिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है और बहुत ही फटाफट वाली रेसिपी है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आपको मन हो तो आप papdi बनाएं, मतलब मटर के साथ, या फिर मटर में ऐसे ही आप सारी चीज़ें डाल करके दही वगैरह प्याज वगैरह खा सकते हैं, लेकिन papdi chaat बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं तो इसे असेंबल कर लेते हैं। मटर डाला है मैंने सबसे पहले, उसके बाद मैंने इधर छः सात papdi डाल दी है। मुझे papdi बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, एकदम क्रंची क्रंची। तो छः सात papdi मैंने चूर के डाली है, साथ ही थोड़ा सा प्याज डाला है और मतलब टमाटर वगैरह, हरी मिर्च डाली है। आपको जैसे पसंद हो अपने अकॉर्डिंग चीज़ें आप कम ज़्यादा करें और इसे सर्व करें। और दही में मैंने थोड़ा सा चीनी डाला था, मीठी वाली दही मैंने सर्व की है। साथ ही मैंने थोड़ा सा जो मसाला बनाया था वो डाला है, लाल मिर्च का पाउडर, मीठी वाली इमली की चटनी, hari chutney और यहाँ पर मैंने तो लास्ट में थोड़ा सा सेव डाला है, जिससे कि देखने में खाने में अच्छा लगे। बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको जैसे मर्ज़ी आप वैसे बनाएं। बहुत बहुत यमी वाली रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अभी बारिश के मौसम में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और घर में भी शेयर कीजिएगा। कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.